तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो tiger nageswara rao दोस्तों मूवी देख आया हूं, इसका भी दोस्तों रिव्यू करने वाला हूं। मूवी दोस्तों लोगों को काफ़ी पसंद आने वाली है। I know that भाई, आपने अगर रवि तेजा की कोई सी भी मूवी अभी तक नहीं देखी है सिनेमा हॉल में, तो मैं लिटरली दोस्तों आपसे एक बात कहना चाह रहा हूं कि अगर आप रवि तेजा की इस मूवी से अपना वो भी प्रण तोड़ते हैं, जाके सिनेमा घरों में कुछ पैसे खर्च करके tiger nageswara rao ये देखते हैं, तो भाई आपके पैसे पूरी तरीके से वसूल होने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों इस मूवी को बनाया ही इसी तरीके से है कि आप लोगों को पसंद आए। हर लेवल के बंदों को दोस्तों ये मूवी पसंद आने वाली है, क्योंकि मूवी के अंदर आपको दोस्तों romance, emotions, original story plus action ज़बरदस्त दोस्तों देखने को मिलेगा। स्टार्टिंग दोस्तों मैं क्या बताऊं भाई, मूवी में जो तो रवि तेजा का जो इंट्रो है भाई, रवि तेजा के इंट्रो ने ही आपके टिकट के पैसे वसूल कर दिए हैं। हंड्रेड परसेंट दोस्तों मैं आपको बोल रहा हूं कि रवि तेजा ने जो काम करा है इस मूवी में, वो भाई साहब ज़बरदस्त करा है। लिटरली दोस्तों मूवी का वीएफएक्स आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा, आपको बिल्कुल भी दोस्तों ये सोचने पे मजबूर नहीं करेगा कि यार चल यार उठ के चल बेकार है। नहीं, आपको दोस्तों पूरा पूरा मज़ा आएगा जब आप देख रहे होंगे पूरा। दोस्तों अगर देखो आप ये मूवी भाई आईमैक्स वगैरह में देखते ना तो आपको और भी ज़्यादा मज़ा आता। पता नहीं ये मूवी आईमैक्स में रिलीज़ हुई है या नहीं हुई है, लेकिन हिंदी में अगर आप देखते हैं तो टू डी में रिलीज़ हुई है। कोई बात नहीं, हिंदी टू डी में भी आप देख सकते हैं, उसमें भी आपको मज़ा आने वाला है। लेकिन भाई लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ कि पूरी मूवी के अंदर जो रवि तेजा का दोस्तों लुक दिखाया गया है वो भाई साहब ज़बरदस्त दिखाया गया है। भाई रवि तेजा का इस मूवी में दोस्तों दो लुक है, दो लुक है। अब देखो क्या क्या लुक है, लुक के बारे में आपको दोस्तों मैं ज़्यादा नहीं बताना चाहूँगा, सिर्फ और सिर्फ मैंने दो लुक आपको बता दिए। बाकी जब आप मूवी देख रहे होंगे भाई, जब आप मूवी, मूवी देख रहे होंगे ना, वहाँ पे आपका मज़ा ख़राब हो जाएगा अगर आप मेरी बात सुन के मूवी देखने जाओगे। अगर मैं सारा चीज़ें आपको स्पॉइल कर दूँ, सब कुछ बता दूँ, तो आप मूवी भाई देखने अगर जा भी रहे हो ना तो आप ये सोचोगे यार मैंने क्यों देख ली इसकी वीडियो। तो मैं सिर्फ और सिर्फ आपका एक्साइटमेंट बताना बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों का दोस्तों अंदर से दिल करे कि हाँ भाई ये मूवी वाकई में अच्छी है। और काफ़ी लोग दोस्तों रुक जाते हैं, रिव्यूज़ देख के जाते हैं मूवी का कि पहले हम देख लें मूवी कैसी है और कैसे रिव्यूज़ आ रहे हैं, उसके बाद हम जाके मूवी देखें। देखो लिटरली एंड ऑनेस्ट भी बात बताऊं कि रवि तेजा ने वाकई में इस मूवी के अंदर काफ़ी अच्छा काम करा है। देखो बाकी जो स्टार कास्ट है, अनुपम खेर भी मूवी के अंदर है, अनुपम खेर का भी दोस्तों काफ़ी अहम रोल है। फिलहाल तो यह है कि पूरी स्टार कास्ट ने बेहतरीन काम करा है और आपको दोस्तों मज़ा प्रॉपर आने वाला है। इंटरवेल से पहले दोस्तों एक फाइट है जो काफ़ी दोस्तों ज़बरदस्त है, हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपको मज़ा आने वाला है। मैं लिटरली दोस्तों आपसे कह रहा हूँ, फाइट किस पे होगी किस पे नहीं होगी इसके बारे में मैं दोस्तों आपको कुछ भी नहीं बताऊंगा, ये आपको मूवी में देखने के बाद पता लगेगा। हाँ इतना बता सकता हूँ कि भाई कुछ ना कुछ ट्रेन का एक होने वाला है लफड़ा वफड़ा, वहाँ पे आपको दोस्तों फाइट देखने को मिलेगी। और क्या फाइट है भाई, रवि तेजा ने साबित कर दिया कि भाई मैं हूँ मास एक्शन हीरो जबरदस्त दोस्तों, जबरदस्त। एंड दोस्तों जीवी प्रकाश का बीजीएम एंड वीएफएक्स काफी बेहतरीन है दोस्तों। जीवी प्रकाश ने बीजीएम और वीएफएक्स काफी बेहतरीन दोस्तों दिया है। एंड दोस्तों बीजीएम तो भाई साहब गूज बम दिला देगा, गूज बम जैसे ही रवि तेजा की एंट्री होती है और जो बीजीएम निकलता है, ओए होए क्या जबरदस्त लेवल का दोस्तों बीजीएम था। आपको लिटरली दोस्तों पैसा वसूल मूवी है। मैं बोलता हूं कि एक बार देखने के बाद में आप ये मूवी भाई दूसरी बार भी 100% जाके देखने वाले हैं। मैं बोलता हूं भाई अगर किसी ने टिकट बुक नहीं कराया है तो जाके कराओ और टाइगर नागेश्वरा मूवी देखो, बेहतरीन मूवी है। एंड दोस्तों ट्रेन के बहुत सारे दोस्तों एक्शन सीन्स हैं, एपिसोडिक सीन है, मतलब ये नहीं है कि एक सीन है दो सीन है, काफ़ी सारे सीन दोस्तों मूवी के अंदर आपको दिखाए जाएंगे। ट्रेन के जो एक्शन सीन होंगे बहुत बढ़िया दोस्तों उसको पिक्चराइज दिया है। सिनेमेटोग्राफी दोस्तों काफ़ी अच्छी है मूवी की, बहुत अच्छी सिनेमेटोग्राफी दी है और बिल्कुल भाई देखो मज़ा आने वाला है। वीएफएक्स तो भाई भर भर के इन्होंने ऐसा दे दिया है कि आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलने वाला है कि वीएफएक्स चल रहा है कि रियलिटी चल रही है। सिनेमैटिक बहुत बढ़िया दिया है जो इन्होंने, मतलब डायरेक्टर साहब ने जो दिया है ना भाई लुक एक बड़े पर्दे का, वो भाई 100% आपको मज़ा आने वाला। रवि तेजा ने काम मूवी के हिसाब से बहुत बढ़िया दिया है। एंड भाई देखो ओरिजिनलिटी है स्टोरी में, ओरिजिनल स्टोरी है, इमोशंस दोस्तों भर भर के मूवी के अंदर भरा पड़ा है। इमोशंस आपको कनेक्ट करेगा मूवी में। इमोशंस दोस्तों ऐसा दिया है कि कोई भी आम से आम पब्लिक एंड ऊंचे से ऊंचा जो है बंदा कनेक्ट कर जाएगा मूवी से, क्योंकि इमोशंस इतना बेहतरीन दिया है मूवी के अंदर। और रवि तेजा का दोस्तों एक ऐसा सीन है मूवी के अंदर जिसको देखने के बाद में आपको लिटरली दोस्तों आंखों में आंसू आने वाले हैं। भाई वो क्लाइमैक्स का सीन है और क्लाइमैक्स में जो डायलॉग डिलीवरी हुई है वो भाई साहब गजब की हुई है। अब दोस्तों यह है कि भाई आज इस मूवी ने 10 करोड़ की ओपनिंग तो ली है, 10 करोड़ की ओपनिंग आज के लिए, यानी कि आज इस मूवी ने डे वन में 10 करोड़ का इसका कलेक्शन का प्रेडिक्शन आ रहा है। अब देखने वाली बात होगी जैसे जैसे मूवी को ऑडियंस मिलेगी, पसंद करेगी, वैसे वैसे धीरे धीरे ऑडियंस जाके देखेगी, भाई कलेक्शन बढ़ेगी। अब आज इसके रिव्यूज़ आने अच्छे अगर आ जाते हैं, देखो हम तो हमें तो मूवी अच्छी लगी तो हम तो अच्छा ही बोलेंगे, जो मूवी अच्छी नहीं लगती है मैं उसको अच्छा नहीं बोलता हूँ, अच्छी लगी तो मैंने अच्छा बोला। तो आज अगर इस मूवी को लेके और भी अच्छे रिव्यूज़ आ जाते हैं तो मूवी दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से ऑडियंस के सामने पेश होगी, ऑडियंस जाके देखेगी, ऑडियंस पसंद करेगी। मुझे नहीं लगता मूवी के अंदर किसी भी तरीके का कुछ कमी है। देखो थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत रहता है, थोड़ा बहुत में मेन चीज़ है, ज़्यादातर यह है कि फोकस रवि तेजा पे किया गया और कहीं कहीं पे दोस्तों जो कैरेक्टर है वो कहीं पे अपने काम से थोड़े से कम दिखे रवि तेजा के मुकाबले।
रवि तेजा को ज़्यादातर इस मूवी के अंदर एक इम्पैक्ट ज़्यादा दिया गया, आपको जो है मज़ा आने वाला, प्रॉपर आपको बिल्कुल सेलिब्रेटिंग ऐसा लगेगा, पूरी सेलिब्रेटिंग मूवी है रवि तेजा की, मतलब पूरा मूवी में सेलिब्रेट करा है रवि तेजा ने। और भाई एक तरीके से दिखा है कि हाँ भाई मैं ही हूँ इस पूरी मूवी का जो है अंगरक्षक एंड भाई अपने कंधों पे लेके चले हैं मूवी को। और कैमरा रोल दोस्तों जो जिस तरीके से मूवी के अंदर दिए हैं ना भाई, एक सीन तो ऐसा है कि इतना ज़बरदस्त है कि आपको दोस्तों ऐसा लगेगा है ये क्या हुआ, कैमरा रोलिंग बहुत बढ़िया दी है, बहुत उम्दा लेवल का काम करा है। और जैसे जैसे यार देखो अब फिल्म इंडस्ट्री आगे बढ़ती जा रही है ना, वैसे वैसे मुझे ऐसा लगता है कि साउथ ही क्या हर जगह में अब मतलब इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में अब हर जगह में हर हर मतलब लैंग्वेज में काफ़ी अच्छे और मेहनत के तौर पे दोस्तों मूवियाँ बन रही हैं। अब ऐसा नहीं कि हल्के में लेके मूवी बना दी, भाई बहुत मेहनत लग रही है, बहुत दिमाग लग रहा है, उसी हिसाब से भी पैसा भी लग रहा है। तो फिलहाल तो दोस्तों मूवी तो मुझे अच्छी लगी। अगर आप मूवी देख के आ चुके हैं, अगर आपकी कुछ राय है तो कमेंट में बता सकते हैं कि आपको मूवी कैसी लगी। फिलहाल तो दोस्तों मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में। And and thanks for watching.